नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में है मोस्ट इम्पोर्टेंट history के टॉप क्वेश्चन। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो का पहला प्रश्न है, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन कौन सा था? तो इसका सही आंसर है हड़प्पा शहर। इसके बाद अगला प्रश्न है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है किसने कहा था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है यह किसने कहा था? तो इसका आंसर है यह दोस्तों बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। इसके बाद अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के राजनैतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी के राजनैतिक गुरु कौन थे? इसका आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। इसके बाद अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? इसका आंसर है लोथल बंदरगाह। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक कौन थी? इसका आंसर है रजिया सुल्तान। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर है ओ ए ओ ह्यूम थे, जिन्होंने राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। इसके बाद अगले प्रश्न है, महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को कहा जाता है या क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर है धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है प्रथम उपदेश को। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? तो इसका आंसर है दोस्तों वह वेद है यजुर्वेद। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? समाचार पत्र पहला भारत में किसने शुरू किया था? तो इसका आंसर है सैयद अहमद खान ने किया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान तथा महायान में बट गया था? तो इसका आंसर दोस्तों यह कनिष्क के शासनकाल में हुआ था।
इसके बाद अगला प्रश्न है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोधी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका आंसर है इब्राहिम लोधी। इसके बाद अगला प्रश्न, प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? तो इसका आंसर है यह दोस्तों पाटलिपुत्र में आयोजित की गई थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोध का मिश्रण बताया है? दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोध का मिश्रण बताया है? तो इसका आंसर है दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक को विरोध का मिश्रण बताया है। इसके बाद अगला प्रश्न है, ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है? ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो इसका आंसर है कुल या परिवार है सबसे छोटी इकाई। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? तो यह है दोस्तों चोल राजा। दोस्तों चोल एक वंश था जिन्हों के जिनके पास नौसेना थी, एक शक्तिशाली नौसेना थी, जो कि चोल वंश में बहुत से राजा हुए हैं, इसलिए कोई राजा का एक नाम नहीं आता, इसलिए चोल राजा कहलाता है। इसके बाद चलते हैं अगला प्रश्न है, संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन थे? संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन थे? तो इसका आंसर है ये दोस्तों चैतन्य थे। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता है? किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता है? तो इसका आंसर है औरंगजेब को कहा जाता है। किसको? औरंगजेब को। इसके बाद अगला प्रश्न है, शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया? शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया? इसका आंसर है भगत सिंह को सम्मानित किया गया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन के दौरान किए गए लाठीचार्ज में किस राजनेता की मृत्यु हो गई? किस राजनेता की मृत्यु हो गई? तो इसका आंसर है दोस्तों लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, बहावी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? बहावी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो इसका आंसर है सैयद अहमद थे, सैयद अहमद। इसके इसके साथ ही यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय माता दी।